नमश्कार दोस्तों तो सखट, था था हमारे चैनल पर तो दोस्तों मत्सपति इस लोग से वायोग फिर से अपनी जो बेकेंसिया है उसको रियपंड कर दिया है जैसा कि आप देख सकते हैं ये बेकेंसिया कितनी बार उपन होंगी इस बार पता नहीं चल रहा है बार बार कहीं कुछ मुद्दा आजाता है कहीं OVC मुद्दा आजाता है और अब रोजगार पंजियन का जो मुद्दा बना हुआ है वो तो विल्कुल गले को पकड़े हुए ऐसे है कि पास मारी डालेगा तो देख लिए कि फिर से अब रोजगार का जो मुद्दा है उसी के हिसाब से इसको फिर से री ओपन कर दिया अभी पहले अधर स्टेट के लिए हलांकि उन्हें री ओपन कर दिया था इस्टेट सर्विस एक्जामिनिशन की बात की चल रही है यहां पर अब देख लिए उसक से अब फॉर्म री ओपन कर दिया जाएं और वहीं उसमें बोल दिया है कि अब जो भी निवासी हैं उनके लिए रोजगारत का जो पंजियन है वो आवश्यक नहीं रहेगा लेकिन इंटर्विय के टाइम पर आपको जरूर प्रिस्थत करना होगा जो होगी मद्द प्रदे के लिए रोजगार पंजियन से भी छूट जी जाएगी है तो वो केवल अपने जो डेपार्टमेंट है वहां से अनोसी या फिर कोई भी लेटर है जो प्रिस्थत कर सकते हैं उससे काम चल जाएगा तो देख लिए अभी क्या है स्ट्रेट इंजिनिंग सर्विस एग्जाम प्रिस्थत करना चाहिए इनको के सभी के लिए कर दें लिकन करते क्या है फिर इंजिनियर करेंगे ऐसी डेंटल कर देंगे कल को कोई और परिक्षा होगी फिर उस पर हो गया अभी ब्यापंग पे चलेगा ऐसे ही मुद्दा क्योंकि वहां पर भी अधर इस्टेट के लिए उपन नहीं है वहां पर भी सेम रहेगा फिर उस पर भी इस नाटक होंगे तो अच्छा है कि पहले ही ब्यापंगी इसके लिए सतर्क हो जाए और चाहिए तो वह रियोपन करते सभी के लिए लेकिन देख सकते हैं अधर इस्टेट में भी हम बात करते हैं जैसे 36 गरका हैं तो इस इसाफ से वह राश्ट्रिक्ट कर देते हैं लेकिन वहां पर कोई केस नहीं करता है सिर्फ MP में ही लोग केस कर देते हैं तो और जैसे कि आप ठीक है अच्छा ही वात है सभी को मौका मिलना चाहिए तो यह जो जजमेंट से मैंने उस दिन भी आपको बताया था कि जो केस का decision आय था वो versus union था यानि इंडिया के versus था यानि वो सभी के लिए लगेगा जितनी भी state है वहां पर लागू होता है इसलिए कोई भी state है वो restrict नहीं कर सकता है किसी भी other state के candidate को examination में बैठने के लिए तो इस वरकार की मतलब आप देख सकता है कि आयोग के पास इतने उच्छे well qualified है उनको इतना तो पता होगा कि किस परकास से कदम लेना चाहिए लेकिन उनका जो garden है जो campus है वहां पर उच्छ कोटी का जो है नसा पाया जाता है वहां से उसका सेवन करता है तो बस उसी में लगे रहते है और बस बच्चों का जो भविष्ट है वो नहीं नहीं दे पाते हैं इसमें बीच में disturbance हो जाता है क्योंकि कभी date को लेकर कभी भी security नहीं होती है पेपर कभी भी cancel हो जाते हैं बढ़ जाते हैं कोई date जो दी जाती है schedule में दो साल पहले तक जो calendar होते हैं उसको follow नहीं किया जाता है अभी भी कई interview है वो भी नहीं हुए ह तो देख सकते हैं आप क्या मालफ होंका जा रहा है तो दोस्तों बस यहीं चल रहा है यह के वले MP की बात नहीं है other state में और भी condition कहीं गई गुजरी है जैसे आप देख सकते हैं पेपर लेक की समस्यां जो चल रही है कितनी बड़ी समस्यां है तो पहीन है कहीं इस दिसा में जो युबा है इसके लिए कोई मांग करना चाहिए कि भई पेपर जो कंड़क है वो ठीक प्रकार से हों इसके जो भी आयोग है अपनी responsibility ठीक प्रकार से निवाए और जो भी हमारे जन पिरजी ने दी हैं आपके अपने सहर के विदायक हैं उनके थुरू आप इस प्रकार की मांग कराएं जाएं कि इसके लिए जो भी लोका तीम हैं इस पर कड़ी नजर रखें कि इस परकार की गड़बड़ी ना हूँerna हो या पेपर का जो सधocy्पिल हो किस किस हिसाप से किसम्री को फायदा पहुंचाने के लिए इस परकार की जो चाले चली जाती है अब देख सक है कि कहीं ने कहीं इसको मतलब आगे क्यों बढ़ाया जा रहे हैं अभी पंचायत इलेक्षन आ रहे हैं पूरा अनले से आप देख सकते हैं कि हाँ दो हजार तेईस में आपके चुनाव हैं तब उसके पहले तक आप बेकेंसी निकालोगे फिर पूरा प्रशासम उसमें लग जाएगा फिर कईसी दिया किसी वज़े से आपकी जो बेकेंसी फिर डेले हो जाईगे तो ऐसा ही चलता रहेगा इसके लिए हम और आपको ही आ गया आना पुड़े जुड़े रहना पुड़ेगा एक दूसरी से संग्ड़ेद रहना पूड़ेगा तो दूस्तों बने रहे हमारे साथ आप सभी का दर्नेवाद